सुशांत सिंह एक नया मोड़ आया है। RHEA CHAKRABORTI के भाई शोविक चक्रवर्ती ने सुशांत सिंह के डिप्रेशन में जाने के बाद उन्होंने किया था, अपॉइंट किया था, उनका नाम है सुधीर। कल इन्होंने एक स्टेटमेंट दिया था कि सुशांत सिंह राजपूत के अकाउंट में 15 करोड़ थे ही नहीं। जब ये है ही RHEA CHAKRABORTI के भाई के अंदर, तो वो उनके खिलाफ कैसे बोल सकते हैं? मैं इतना जानता हूं कि इसमें सबकी मिली भगत है और इंसाफ मिलना चाहिए, चाहे RHEA CHAKRABORTI हो, चाहे शोविक चक्रवर्ती हो, चाहे नेता का लड़का हो, उसको पकड़ना चाहिए और इस केस को जल्दी से जल्दी न्याय दिलाने की कोशिश की जाए, ना कि केस को उलझाया जाए। ये भूमि माफिया, फिल्म माफिया या कोई भी हो, इस केस में इंसाफ मिलना चाहिए। और अभी-अभी नया जानकारी आया है कि ब्रेकिंग न्यूज ये है कि शोविक चक्रवर्ती जहां जाते थे, जिस होटल में ठहरते थे, उस होटल का बिल सुशांत सिंह राजपूत के अकाउंट से होता था। अब बोलिए ये क्या है? कंपनी को कोई बेनिफिट नहीं है, लेकिन उनका जो पार्टनर है कुछ काम भी नहीं कर रहा है और उसका जो भी खर्चा है वो सुशांत सिंह राजपूत के अकाउंट से हो रहा है। ये सब मामला पूरा का पूरा पैसे, उससे हेराफेरी और धोखाधड़ी का है। आप लोग क्या सोचते हैं? प्लीज कमेंट बॉक्स में लिख के बताना। धन्यवाद।